Hello all, this is Sanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आज मैं आपके लिए एक जनरलाइज्ड रीडिंग लेकर आई हूँ जो कि जुलाई 2023 के लिए है। आज की रीडिंग वर्गो यानी कि कन्या राशि वाले लोगों के लिए है। ये एक जनरलाइज्ड रीडिंग है, सो ये रीडिंग कहीं ना कहीं आपसे रेजोनेट जरूर होगी। अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज्ड प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज्ड रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मेरा एक और चैनल भी है soul divine journey tarot, link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस चैनल पर मैं कुछ ऐसी वीडियोस पोस्ट करती हूँ जो आपको आपकी लाइफ को चैनलाइज करने में मदद करती हैं और मैं अपनी डेली एंजलिक गाइडेंस रोज रात आठ बजे उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। सो आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। इस रीडिंग को आप सन राइजिंग, मून राइजिंग या वीनस राइजिंग के अकॉर्डिंग देख सकते हैं। अगर आप इस रीडिंग को अपने असेंडेंट यानी कि लग्न के थ्रू देख रहे हैं तो जो भी मून साइन आपका ज़ोडिएक है उस रीडिंग को देखना मत भूलिएगा फॉर फाइनल डिटेल्स। सो आइए जानते हैं वर्गो पीपल, ये जुलाई का महीना जनरल एनर्जीज की टर्म्स में आपके लिए क्या लेकर आ रहा है। वर्गो पीपल, ये जो जुलाई का महीना है ये जनरल एनर्जीज की टर्म्स में आपके लिए किस तरह का रहने वाला है, आइए जानते हैं। वर्गो पीपल, ये जुलाई का महीना जनरल एनर्जीज की टर्म्स में आपके लिए किस तरह का होगा। यहाँ पर पेज ऑफ अर्थ का कार्ड है, फाइव ऑफ फायर का कार्ड है, द नेक्स्ट कार्ड है सिक्स ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, द नेक्स्ट कार्ड है थ्री ऑफ फायर का कार्ड है, the next card over here is seven of fire का कार्ड है, the next card over here is nine of swords का कार्ड है, the next card is ace of pentacles का कार्ड है, the next card is ten of pentacles का कार्ड है and bottom of the deck पर यहाँ पर द सन का कार्ड है। सो वर्गो पीपल, आप लोग जानते होंगे कि आप एक अर्थ साइन पर्सनालिटी हैं, बट इस मंथ में एक्चुअली आप एक एयर साइन पर्सनालिटी की तरह भी एक्ट करेंगे और आप एक फायर साइन पर्सनालिटी की तरह भी एक्ट करने वाले हैं, ठीक है। तो इस मंथ में मुझे ऐसा नजर आ रहा है कि आपकी लाइफ के अंदर कुछ मेजर चेंजेस होने वाले हैं, जिससे कि आपकी लाइफ की जो भी डार्क एनर्जीज हैं या जो ऐसा कोई स्फीयर है जिसके अंदर आपको बहुत ज़्यादा डार्कनेस महसूस होती है, वो डार्कनेस रिलीज होने वाली है, उस फियर को लेकर आप हैप्पी फील करेंगे। आपकी लाइफ के अंदर बहुत ही मैजिकल अपॉर्चुनिटीज आने वाली हैं, ठीक है। पास्ट में जो आपने मेहनत की है उसका आपको अच्छा रिवॉर्ड मिलेगा। आपके जितने भी प्लान्स हैं वो बहुत परफेक्टली काम करेंगे। डिवाइन को थैंक यू कहना आपको नहीं भूलना है। आप एक बच्चे की तरह केयर फ्री होकर अपनी लाइफ को जी पाएंगे इस मंथ में, ठीक है। इस मंथ में मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको कोई एक प्रैक्टिकल प्रपोजल मिलने वाला है जिसकी वजह से आप बहुत ही ज़्यादा इंडिपेंडेंट एनर्जीज में आते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। बट हर एक चीज़ को डिटेल में आप जानने का प्रयास अपने लेवल पर आप करेंगे। आप, अ, काम में अपना मन लगाएंगे, ठीक है। कोई एक्सीलेंट जो अपॉर्चुनिटी आपके सामने आएगी, सिर्फ उस चीज़ के ऊपर डिपेंड करके आप अपने करियर में बाकी चीज़ों को रोकने नहीं वाले हैं, ठीक है। करियर के रिगार्ड में बहुत अच्छी न्यूज़ आपको मिल सकती है। हो सकता है आपका प्रमोशन हो जाए। अगर आप कुछ एग्जाम्स दे रहे हैं तो स्कॉलरशिप आपकी लग जाए, ऐसी एनर्जीज हैं, ठीक है। अगर करियर के अंदर अपना पाथ ही आप चेंज करना चाहते हैं तो ये मंथ उस चीज़ के लिए बहुत ही अच्छा है। यहाँ पर फाइव ऑफ फायर का कार्ड है। इस महीने में आपका दूसरों के साथ लड़ाई झगड़ा हो सकता है क्योंकि आपके ओपिनियन पॉइंट्स दूसरों से काफ़ी डिफरेंट होंगे। आपका ओपिनियन पॉइंट दूसरों के साथ मैच नहीं करेगा, ठीक है। लड़ाई झगड़े की एनर्जी से बचने का एक ही तरीका है कि पहले आप ये सोच लीजिए कि जिस चीज़ के ऊपर आप लड़ाई झगड़ा कर रहे हैं, जिस पर्सन के साथ आप ये लड़ाई झगड़ा कर रहे हैं, वो पर्सन, वो सिचुएशन आपका टाइम, आपकी एनर्जी डिजर्व करती है कि नहीं, ठीक है। अपने लिए आपको स्टैंड लेने की ज़रूरत है। मुझे ऐसा भी नजर आ रहा है कि इस महीने में आपके एम्बिशंस बहुत ही ज़्यादा हाई रहने वाले हैं। यहाँ पर सिक्स ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। इस महीने में आप एक फाइनेंशियल बैलेंस की सिचुएशन को एक्वायर करते हुए नजर आ रहे हैं। अचानक से इनफ्लो ऑफ अबंडेंस होगा। इस महीने में आप दूसरों से अगर कोई लोन लेना चाहते हैं या कोई कर्जा लेना चाहते हैं आप ले सकते हैं। अगर ऑलरेडी आपने कर्जा लिया हुआ है तो आप वो कर्जा लौटा सकते हैं, ठीक है। दूसरों के साथ अपने वेल्थ को शेयर कीजिएगा अगर आपके पास अबंडेंस का सोर्स ज्यादा बढ़ता है तो, ठीक है। ये एनर्जीज है यहाँ पर। द नेक्स्ट इज यहाँ पर थ्री ऑफ फायर का कार्ड है। इस महीने में आप मुझे लॉन्ग टर्म प्लानिंग करते हुए नजर आ रहे हैं। पास्ट की जो चॉइसेस आपने बनाई हैं उनसे आपको अबंडेंस मिलेगी, ठीक है। आपको जो इस महीने में सक्सेस मिलने वाली है उसको लेकर आप काफी प्राउड फील करेंगे। जब आपको फ्यूचर के बारे में डिस्कशन करनी है या कुछ डिसाइड करना है या प्लान करना है तो थोड़ा सा पेशेंस आपके अंदर होना चाहिए। और बहुत ज़्यादा किसी भी चीज़ में अगर डिले या पोस्टपोनमेंट हो रही थी तो वो एनर्जी यहाँ पर मुझे ख़त्म होती हुई नज़र आ रही है। यहाँ पर सेवन ऑफ फायर का कार्ड है। देखिए, इस महीने में मुझे आप अपने लिए स्टैंड लेते हुए नजर आ रहे हैं। आप अपने बिलीफ सिस्टम पर खड़े रहेंगे। खुद के ऊपर आपका यकीन बहुत ज़्यादा बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। उन लोगों को आप चैलेंज करते हुए नजर आ रहे हैं जो लोग पावर में हैं, लेकिन चैलेंज करने से मैं आपको रोक नहीं रही हूँ, बट आपको ये चीज जो आप करना चाह रहे हैं उसको बहुत वाइजली करना है। अगर आपके पास कुछ प्रूफ्स हैं या फिर आपके पास कुछ बैकअप है तभी किसी हायर अथॉरिटी को चैलेंज कीजिएगा, अदरवाइज ये चीज मत कीजिएगा, ये चीज आपको नुकसान भी पहुंचा सकती है। यहाँ पर नाइन ऑफ फायर का card, sorry nine of swords का कार्ड है। देखिए यहाँ पर एक चीज नजर आ रही है, लाइफ के अंदर सब कुछ तो हैपनिंग होने वाला है, लेकिन रात के टाइम पर जब आप चीजों के बारे में सोचेंगे तो आपको चीजें ना बहुत वर्स्ट सिनेरियो की तरफ को बढ़ती हुई नजर आएंगी, क्योंकि आप पास्ट की चीजों के साथ अपने प्रेजेंट को कंपेयर करने वाले हैं। आप ये सोचेंगे कि पास्ट में ऐसा बुरा हुआ था तो हो सकता है कि अब भी ऐसा बुरा हो जाए, तो वो खुद के नेगेटिव थॉट्स हैं जो आपको आगे नहीं बढ़ने देंगे। आपको चिंताएं बहुत ज्यादा सताने वाली हैं, आपको रात को नींद नहीं आएगी, आपके स्लीपिंग पैटर्न इस मंथ में डिस्टर्ब होते हुए नजर आ रहे हैं। अपने थॉट्स को रिफोकस जरूर कीजिएगा। यहाँ पर एस ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। आपकी लाइफ के अंदर जो मनी का सोर्स है वो तो डेफिनेटली बढ़ेगा, अबंडेंस आपको मिलेगी। इस मंथ में आपको किसी के साथ ऐसे बैठने का या फिर ऐसे एडवाइस मिलने का मौका मिलेगा जो पर्सन आपके करियर को शेप करने वाला है, ठीक है, आपकी लाइफ को शेप करने वाला है। लक इस मंथ में आपको सपोर्ट करेगा, ठीक है। इस मंथ में आप किसी के साथ कोई कॉन्ट्रैक्ट साइन कर सकते हैं। इस महीने में आप घर लेना चाहते हैं या कोई व्हीकल लेना चाहते हैं तो आप डेफिनेटली ले सकते हैं। यहाँ पर फिर अगेन टेन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। इस महीने में फाइनेंशियली आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है, आपको फाइनेंशियल सिक्योरिटी महसूस होगी। आप अपने लिए बहुत सारी चीजें कर पाएंगे, आप अपनी फैमिली के लिए बहुत सारी चीजें कर पाएंगे। अगर आप रिटायरमेंट प्लान्स की बात करें तो इस महीने में आप उन चीज़ों के बारे में भी सोचते हुए नजर आ रहे हैं। आपको अपनी लाइफ के अंदर पीस, कंटेंटमेंट मिलती हुई नजर आ रही है। आप अपने फैमिली के ट्रेडिशंस को वैल्यू करेंगे, ठीक है। और आप अगर किसी एंसेस्ट्रल बिजनेस में हैं, ठीक है, तो वहां पर आपको बहुत ही ज्यादा फायदा होने वाला है। सो, ये हैं आपकी जनरल एनर्जीज। आई होप आपको आपकी जनरल एनर्जीज क्लियर हो गई होंगी वर्गो पीपल। अब हम देखते हैं वर्गो पीपल ये महीना आपकी लव लाइफ के लिए किस तरह का रहने वाला है। इस महीने में आपकी लव लाइफ किस तरह की होगी, आइए जानते हैं। ये महीना आपकी लव लाइफ के लिए किस तरह का रहने वाला है, आइए जानते हैं वर्गो पीपल इस महीने में आपकी लव लाइफ किस तरह की रहने वाली है। तो पहला कार्ड है टू ऑफ कप्स का कार्ड है। The next card is five of swords का कार्ड है। The next card is page of cups का कार्ड है। The next card is king of fire का कार्ड है। The next card over here is three of पेंटिकल्स का कार्ड है, अवेकनिंग का कार्ड है यहाँ पर। The next card is the moon का कार्ड है। The next card over here is nine of cups का कार्ड है and bottom of the deck पर थ्री ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है। तो वर्गो पीपल, सबसे पहले हम उन लोगों के बारे में बात करेंगे जो अपने पार्टनर के साथ नो कॉन्टैक्ट स्टेट में हैं। जब जुलाई का महीना शुरू होगा तो आपको आपका जो रिलेशनशिप है वो बहुत ही ज़्यादा स्टक नज़र आएगा। आपको इस चीज़ का एहसास भी होगा कि घर का कोई तीसरा पर्सन है जो आपके रिलेशनशिप में इंटरफेयर कर रहा है। वो शायद आपकी साइड से हो सकता है, शायद आपके पार्टनर की साइड से हो सकता है, पर घर का ही कोई पर्सन है जिसकी वजह से आपके इस रिलेशनशिप में प्रॉब्लम आ रही है। इस चीज़ को लेकर आप बिल्कुल कंफर्म हो जाएंगे। आपको ये महसूस होगा कि आपके पार्टनर ने ना आपसे बहुत सारी चीज़ें छुपाई हैं। अगर आपके पार्टनर आपको पहले से ये सब चीज़ें बता देते या फिर उनका पॉइंट ऑफ व्यू बता देते तो शायद आज चीज़ें उतनी ज़्यादा नहीं बिगड़ती, ठीक है। बट एक बहुत बड़ा ट्विस्ट इस मंथ में आपके लव लाइफ में ज़रूर आएगा। आप जब बहुत ही ज़्यादा पेन की सिचुएशन में होंगे, अपने पार्टनर को स्टॉक कर रहे होंगे, अपने पार्टनर की लाइफ में क्या हो रहा है ये जानने की कोशिश कर रहे होंगे, तब आपके पार्टनर आपकी तरफ को वापस लौटेंगे। आपको स्टार्टिंग में तो ऐसा महसूस होगा कि आपके पार्टनर का ध्यान इधर उधर है, वो सिर्फ आपकी तरफ ध्यान नहीं दे रहे हैं, बाकी उनकी लाइफ के अंदर हर एक चीज़ प्रायोरिटी है। लेकिन अचानक से आपके पार्टनर की डायरेक्शन आपकी तरफ को बढ़ेगी और ये जनरली जो जुलाई का फुल मून है उसके बाद होने वाला है। आपके पार्टनर अपने जज्बातों को आपके सामने रखेंगे। आपके पार्टनर आपके साथ एक लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप निभाने की बातें करेंगे। वो चीज़ें सुनकर आप बहुत ज़्यादा अचंभित होंगे। कहीं ना कहीं आपको आपके पार्टनर के ऊपर यकीन नहीं होगा, लेकिन ये आपकी सबसे बड़ी विश है कि आपके पार्टनर आप तक आएँ और अपने दिल का हाल आपके सामने बयां करें और आप दोनों का रिलेशनशिप बहुत अच्छा हो जाए। और वही चीज़ इस मंथ में होने वाली है। एक्सेप्टेंस में आपको प्रॉब्लम आएगी, बट ज़्यादा डाउट मत कीजिएगा। आपके पार्टनर आपको कोई भी चीट करने या बैक स्टैप करने नहीं आ रहे हैं। जो कुछ भी पास्ट में घटित हुआ वो पास्ट की एनर्जीज है, उसे अपने फ्यूचर में या प्रेजेंट में लाकर अपना फ्यूचर बर्बाद मत कीजिए। इस बात का थोड़ा सा आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है। लेकिन ये नो कॉन्टैक्ट कॉन्टैक्ट जोन में चेंज हो जाएगा, इतनी बात तो यहाँ पर नजर आ रही है। एक पॉइंट पर आकर आप क्रॉस रोड की सिचुएशन पर आ जाएंगे, लेकिन दिल की आवाज़ सुनेंगे तो सही डिसीजन बना पाएंगे, ठीक है। तो ये थी आपके लिए एनर्जीज। अब हम बात करते हैं उन लोगों के बारे में जो अपने पार्टनर के साथ कॉन्टैक्ट जोन में है। इस मंथ में मुझे एक चीज़ नज़र आ रही है कि जो आपके पार्टनर हैं वो आपसे बहुत सारी चीज़ें छुपाने वाले हैं। जो लोग अपने पार्टनर के साथ कांटेक्ट में हैं, आपके पार्टनर आपके साथ रिश्ता तो निभाएंगे, लेकिन आपको उस तरह की सेटिस्फेक्शन महसूस नहीं होगी। आपको ये फील होगा कि आपके पार्टनर के साइड पे कुछ चीज़ें ऐसी चल रही हैं जो शायद आपको नहीं पता है। जो ये आपका अंदाज़ा है ये बिल्कुल सही रहने वाला है। आपके पार्टनर की ज़िंदगी के अंदर कोई तीसरा पर्सन आ रहा है जो आपके पार्टनर को कोई प्रपोजल देगा। आपका जो ध्यान है वो आपके पार्टनर के ऊपर तो होगा, लेकिन आपके पार्टनर का ध्यान आपके ऊपर नहीं रहने वाला है। आपके पार्टनर का ध्यान आपसे डेविएट होकर इस थर्ड पार्टी के ऊपर बनता हुआ नजर आ रहा है। आपके पार्टनर आपसे डायरेक्शन चेंज करते हुए मुझे यहाँ पर नजर आ रहे हैं और जो जुलाई का नो मून होगा उसके बाद हो सकता है कि आप और आपके पार्टनर नो कांटेक्ट की सिचुएशन में चले जाएं, क्योंकि आपके पार्टनर की वजह से आप अपनी लाइफ के अंदर स्टक महसूस करेंगे। आपको ऐसा लगेगा कि आप इस रिश्ते के लिए बहुत कुछ करते आए हैं, लेकिन आपके पार्टनर सिर्फ और सिर्फ आपसे आज तक बातें ही छुपाते आ रहे हैं। आप एक बहुत ही ज़्यादा पेन की सिचुएशन में मुझे एंटर करते हुए नजर आ रहे हैं। आपका तो अपने पार्टनर की तरफ को फुल इनपुट होगा, इमोशनल इनपुट होगा, लेकिन आपके पार्टनर का ऐसा आउटपुट आता हुआ मुझे नजर नहीं आ रहा है। आप अपने इस रिलेशनशिप में जो भी आपकी इच्छाएं हैं वो आप अपने तरफ से पूरा करने की कोशिश करेंगे। आप अपने पार्टनर की एक्सपेक्टेशंस पे खरा उतरने की कोशिश करेंगे, लेकिन आपके पार्टनर किसी और को प्राथमिकता यहाँ पर देते हुए नजर आ रहे हैं। देखिए, इस रिलेशनशिप से मूव नहीं करना है। मूव ऑन अगर करेंगे तो आप अपना रिलेशनशिप किसी और को गिफ्ट में देने वाले हैं। ये चीज़ गलती से भी मत कीजिएगा। इस रिलेशनशिप में आपके पार्टनर की एनर्जीज इस तरह से क्यों चेंज हुई हैं, इस चीज़ को आपको बेसिकली जानने की ज़रूरत है। जब आप ये चीज़ जान जाएंगे ना तो आपके पार्टनर के ऊपर जो आपको गुस्सा है वो भी खत्म हो जाएगा। ठीक है, ये एनर्जीज है यहाँ पर जो लोग अपने पार्टनर के साथ कॉन्टैक्ट जोन में हैं। अब हम बात करते हैं उन लोगों की जो लोग सिंगल हैं। वर्गो पीपल जो लोग सिंगल हैं, इस महीने में कोई नया पर्सन आपकी लाइफ के अंदर आता हुआ नजर आ रहा है। अगर आप अपनी शादी के लिए बहुत ज़्यादा परेशान हैं तो ये एनर्जीज खत्म हो जाएंगी, आपकी लव मैरिज ही होगी और ये जो पर्सन है ये आपके साथ इक्वल गिव एंड टेक का रिलेशनशिप निभाएगा। ये जो पर्सन है ये आपको आपकी फैमिली के थ्रू मिलने वाला है और इस पर्सन को मिलने के बाद आपको ऐसा लगेगा कि आप इस पर्सन को बहुत पहले से जानते हैं। ठीक है, आपकी जो अपने स्टेबल लाइफ की इच्छा है, एक अच्छी मैरिज की इच्छा है, वो इस पर्सन के साथ आपकी पूरी होगी। ठीक है, इस पर्सन के साथ धीरे-धीरे आप इक्वल गिव एंड टेक का रिलेशनशिप निभाना शुरू करेंगे। और इस पर्सन के जो मुझे ज़ोडिएक साइंस यहाँ पर नजर आ रहे हैं वो है Scorpio, Cancer, Pisces. Okay, so I hope Virgo people आपको आपकी लव लाइफ की एनर्जीज क्लियर हो गई होंगी। अब हम देखते हैं वर्गो पीपल ये महीना आपके करियर के लिए किस तरह का रहने वाला है। इस मंथ में आपकी जॉब किस तरह की रहेगी, आपका बिजनेस किस तरह का रहने वाला है, आइए जानते हैं। So let's see Virgo people, ये महीना आपके बिजनेस, आपके करियर, आपके फाइनेंसेस के लिए किस तरह का होगा।
तो पहला कार्ड है यहाँ पर एट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, यहाँ पर एट ऑफ फायर का कार्ड है, एस ऑफ फायर का कार्ड है, यहाँ पर किंग ऑफ फायर का कार्ड है, यहाँ पर the next card over here is page of cups का कार्ड है, the next card is queen of fire का कार्ड है, the next card over here is release का कार्ड है and bottom of the deck पर यहाँ पर सेवन ऑफ फायर का कार्ड है। इस महीने में आप अपने करियर में बहुत ज़्यादा मुझे मेहनत करते हुए नज़र आ रहे हैं। हर एक चीज़ को बेसिक से आप करने की कोशिश करेंगे, जिन चीज़ों के बारे में आपको नॉलेज नहीं है उस पर आप काम करेंगे, अपने स्किल्स को आप इम्प्रूव करने वाले हैं। अब कई नई नॉलेज आप गेन करते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। मेहनत से आप बिल्कुल भी नहीं भागेंगे। इस महीने में आपके करियर में एक नई डायरेक्शन मुझे यहाँ पर नज़र आ रही है। उस नई डायरेक्शन की ओर बढ़ते हुए आप बहुत ही ज़्यादा बोल्ड रहेंगे, करेजियस होकर आप आगे की ओर बढ़ने वाले हैं। आप बहुत ही ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक रहेंगे। अब आपको ये महसूस होगा कि करियर में कुछ एक्शन लेना है। आप अपने करियर को फॉर ग्रांटेड बिल्कुल भी नहीं लेने वाले हैं। आप अपने करियर की तरफ को बहुत ही ज़्यादा मुझे फोकस नज़र आ रहे हैं। आपके एम्बिशंस बहुत हाई होंगे। आप अपने करियर में एक लीडरशिप रोल अदा करते हुए नज़र आ रहे हैं। आपको ऐसा अगर महसूस होता है कि आपके करियर के अंदर कोई बहुत ज़्यादा इंटरफेयर कर रहा है तो उस पर्सन को वहीं पर आप स्टॉप कर दीजिएगा, क्लियरली कम्युनिकेट कीजिएगा। आपको अगर कोई पर्सन क्रिटिसाइज करता है तो अपने आप में डीमोटिवेट आपको नहीं होना है। अगर आप अपनी लाइफ के अंदर कुछ कर रहे हैं तभी लोग आपके पीठ पीछे आपकी बात कर रहे हैं। अगर आप अपनी लाइफ में कुछ भी असेंडिंग वे में ना कर रहे होते तो कोई आपके पीठ पीछे बात नहीं करता है, ठीक है। तो अगर पीठ पीछे कोई क्रिटिसाइज कर रहा है, इसका मतलब सोच लीजिए कि आप अपने जीवन में कुछ ऐसा कर रहे हैं जो किसी की आंखों में खटक रहा है, तो खटकने दीजिए, आप अपना काम कीजिए। इस महीने में आपके करियर की जो एनर्जीज है वो बहुत ही ज़्यादा बूस्ट होती हुई नजर आ रही है। करियर में बहुत ज़्यादा एडवांसमेंट मुझे यहाँ पर नजर आ रही है। बहुत कुछ एक साथ होना शुरू हो जाएगा। बहुत ज़्यादा आपको इस चीज़ के लिए स्ट्रेस भी होगा कि इतनी सारी चीज़ों को आप किस तरह से हैंडल कर पाएंगे। आपको इतना ज़्यादा स्ट्रेस लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, बल्कि ईश्वर को धन्यवाद दीजिएगा और अपनी प्रायोरिटीज़ को लाइन अप कीजिएगा। इस मंथ में किसी पर्सन का आपके साथ कोई कम्युनिकेशन हो सकता है and that through social media. जब आपका ऐसे कोई कम्युनिकेशन होगा तो उस पर्सन की बात को सुनिएगा। वो पर्सन आपके करियर को एक नई डायरेक्शन की ओर ले जाएगा। आपके इमोशंस भी आपके करियर में बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व होते हुए नज़र आ रहे हैं। ये जो एक्सपीरियंस है ये आपका बहुत ही ज़्यादा नया रहने वाला है। पास्ट में जो भी कुछ आप अपने करियर में कर रहे थे वो ख़त्म हो जाएगा और आप एक नई दिशा की ओर बढ़ेंगे। इस महीने में आप अपने बिलीफ सिस्टम पर स्टैंड लीजिएगा। बहुत ज़्यादा जो हायर अथॉरिटीज़ हैं उन्हें चैलेंज करने की टेंडेंसी आपकी रहेगी, बट वो चीज़ मत कीजिएगा क्योंकि उससे लड़ाई झगड़े की एनर्जी भी बढ़ सकती है। इस महीने में जो चीज़ें आपको करियर में पीछे की ओर खींच रही थी वो ऑटोमेटिकली रिलीज होती हुई नजर आ रही हैं। सो बहुत ही खूबसूरत आपके करियर की एनर्जीज हैं। I hope आपको ये एनर्जीज क्लियर हो गई होंगी वर्गो पीपल।
अब हम देखते हैं ये महीना आपकी हेल्थ के लिए किस तरह का रहने वाला है। इस महीने में आपकी हेल्थ किस तरह की होगी। वर्गो पीपल, ये महीना आपकी हेल्थ के लिए किस तरह का रहने वाला है। इस महीने में आपकी हेल्थ किस तरह की होगी, आइए जानते हैं वर्गो पीपल। तो पहला कार्ड है रिलीज का कार्ड है। The next card is the lovers का कार्ड है। The next card is four of cups का कार्ड है and bottom of the deck पर द मैजिशियन का कार्ड है। सो वर्गो पीपल, जो कुछ भी आपको पुरानी कोई बीमारी लगी हुई है या फिर किसी बीमारी से आप बहुत लंबे टाइम से जूझ रहे हैं, वो बीमारी यहाँ पर मुझे ख़त्म होती हुई नज़र आ रही है। आपकी जो हेल्थ है वो इम्प्रूव हो रही है। स्टार्टिंग में थोड़ा सा आप क्रॉस रोड की सिचुएशन पर आकर खड़े हो जाएंगे हेल्थ को लेकर। आप ये सोचेंगे पता नहीं अब आपकी हेल्थ कहीं और ज़्यादा डिटेरियोरेट ना हो जाए, बट ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। अपने हेल्थ के प्रति उदासीनता की एनर्जीज में मत रहिएगा। हेल्थ को इम्प्रूव करने के आपको टाइम टू टाइम चांसेस मिलेंगे, बस उन एनर्जीज को फॉलो करते जाइएगा। आप अपने हेल्थ रिलेटेड जो भी आपकी प्रॉब्लम्स है आप उसे खुद ब खुद सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है, और उस चीज़ में आप सक्सेसफुल भी होंगे। तो ये एनर्जीज मुझे यहाँ पर नज़र आ रही हैं। सो आई होप आपको ये एनर्जीज क्लियर हो गई होंगी। वर्गो पीपल, आपकी हेल्थ रिलेटेड एनर्जीज अच्छी हैं, इन एनर्जीज का भरपूर फायदा उठाइएगा, ठीक है। सो आइए अब हम देखते हैं वर्गो पीपल, ये जो जुलाई का महीना है ये आपके फ्यूचर इन्वेस्टमेंट और हाउसिंग के लिए किस तरह का रहने वाला है। इस महीने में क्या आप फ्यूचर में इन्वेस्ट कर पाएंगे? क्या आप अपना ड्रीम हाउस बना पाएंगे? आइए जानते हैं ये महीना आपके फ्यूचर इन्वेस्टमेंट और हाउसिंग के लिए किस तरह का रहने वाला है, आइए जानते हैं। तो पहला कार्ड है फोर ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है, then is knight of pentacles का कार्ड है, फाइव ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड है यहाँ पर। The next card over here is page of cups का कार्ड है, द एम्प्रेस का कार्ड है, the next card is strength का कार्ड है and bottom of the deck पर यहाँ पर सिक्स ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है। सो, इस महीने में आपको सामने से एक ऐसा प्रपोजल मिलेगा जहां पर आपका मन करेगा कि आपको इन्वेस्ट करना चाहिए, ठीक है। इस चीज़ के बारे में आपने नॉलेज लेने की बहुत कोशिश की, लेकिन पहले आप इस पर्टिकुलर एनर्जी में इन्वेस्ट नहीं कर पाए। मतलब पर्टिकुलर कोई फील्ड है, या तो कोई स्टॉक मार्केट है या क्रिप्टो है, ये कुछ ऐसी चीज़ है जहां पर आप दिल से इन्वेस्ट करना चाह रहे थे लेकिन आप नहीं कर पाए, ठीक है। इस मंथ में आप वहां पर इन्वेस्ट कर सकते हैं, फिर चाहे वो आप अपनी एफडी खोलना हो या फिर कोई म्यूचुअल फंड खरीदना हो या फिर क्रिप्टो हो या फिर स्टॉक मार्केट हो, आप डेफिनेटली इन्वेस्ट कर सकते हैं। और इस टाइम की की गई इन्वेस्टमेंट आपको फ्यूचर में बहुत अच्छे रिजल्ट्स देने वाली है।
आप अबंडेंस की एनर्जीज के अंदर एंटर करेंगे, तो इस टाइम को आपको वेस्ट नहीं करना है। इन्वेस्टमेंट के लिए ये टाइम बहुत अच्छा है। और मुझे ऐसा भी नज़र आ रहा है कि अगर आप कहीं फॉरेन लैंड्स में किसी तरीके की कोई इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो वो आपको डेफिनेटली करनी चाहिए, उससे भी आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। ठीक है, अगर हम यहाँ पर बात करें लैंड में इन्वेस्टमेंट की, तो इस मंथ में आप डेफिनेटली लैंड में इन्वेस्ट कर सकते हैं। आप अगर अपना ड्रीम हाउस बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं, कोई फ्लैट लेना चाहते हैं, कोई लैंड लेना चाहते हैं, कोई घर लेना चाहते हैं, कोई शॉप लेना चाहते हैं, गैराज लेना चाहते हैं, डेफिनेटली आप ले सकते हैं, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जो भी डिसीजंस होने चाहिए आपके, वो इंडिपेंडेंट डिसीजंस होने चाहिए, किसी के ऊपर डिपेंड होकर आपको कोई भी डिसीजन नहीं बनाना है। अगर आप कोई घर लेना चाह रहे हैं या कोई शॉप लेना चाह रहे हैं तो जहां पर आप प्रेजेंटली रह रहे हैं उसे थोड़ा सा दूर लीजिएगा, डिस्टेंस पर लीजिएगा। ठीक है, सो आई होप आपको आपके फ्यूचर इन्वेस्टमेंट और हाउसिंग की एनर्जीज क्लियर हो गई होंगी वर्गो पीपल। अब हम देखते हैं ये महीना उन लोगों के लिए किस तरह का है जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं या फिर कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं। आइए जानते हैं ये महीना उन लोगों के लिए किस तरह का है जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं, कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं। तो पहला कार्ड है यहाँ पर सिक्स ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। The next card is four of swords का, फोर ऑफ फायर का कार्ड है, द लवर्स का कार्ड है, सेवन ऑफ कप्स का कार्ड है, स्ट्रेंथ का कार्ड है यहाँ पर। The next card is six of swords का कार्ड है। The next card is six of fire का कार्ड है। बॉटम ऑफ द डेक पर टू ऑफ फायर का कार्ड है। जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं, कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं, इस महीने में बैलेंस्ड रहकर पढ़ाई करना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। ठीक है, जो भी सपना आपने देखा है, चाहे जितना मर्जी हार्ड कोई भी एग्जाम हो, वो एग्जाम आप बहुत अच्छे से क्लियर कर लेंगे, लेकिन उसके लिए आपको किसी भी इल्यूजन की एनर्जी के अंदर ट्रैप नहीं होना है। ठीक है, एक पॉइंट ऐसा आएगा जब आप क्रॉस रोड की सिचुएशन पर आकर खड़े हो जाएंगे जहां पर आपको ये समझ नहीं आएगा कि जिस फील्ड में आप पढ़ाई कर रहे हैं उसमें आपको आगे भी बढ़ना चाहिए कि नहीं बढ़ना चाहिए। आपको उस क्रॉस रोड से निकलने का एक ही तरीका है, ये चीज़ सोच लीजिएगा कि जो चीज़ आपके दिमाग कह रहा है वो चीज़ बिल्कुल सही है। आपको पढ़ाई में आपके अपनों की सपोर्ट मिलेगी, आपकी फैमिली आपको सपोर्ट करने वाली है। पूरी स्ट्रेंथ लगाकर अगर पढ़ाई करेंगे तो आप डिफिकल्ट से डिफिकल्ट, जो भी आपका डिफिकल्ट से डिफिकल्ट एग्जाम है उसे आप क्लियर कर लेंगे। ठीक है, अगर आप कोई ऐसा एग्जाम दे रहे हैं जहां पर आप फॉरेन जा सकते हैं, जैसे कि आइल्स का कोई एग्जाम दे रहे हैं, वो एग्जाम आपका इस मंथ में डेफिनेटली क्लियर होगा। ठीक है, और अगर आप कोई एग्जाम बैंकिंग से रिलेटेड दे रहे हैं, स्पेशली मैं आपको यहाँ पर मेंशन कर रही हूँ, वो एग्जाम भी आपका डेफिनेटली क्लियर होने वाला है। ओके, सो आई होप आपको आपकी पढ़ाई की एनर्जीज भी क्लियर हो गई होंगी वर्गो पीपल। अब हम देखते हैं कि इस महीने में आपको क्या मोड ऑफ एक्शन फॉलो करना है।
जिससे कि आपकी एनर्जीज और पॉजिटिव हो जाएं। आइए जानते हैं वर्गो पीपल की इस महीने में आपको क्या मोड ऑफ एक्शन फॉलो करना है जिससे कि आपकी एनर्जीज और पॉजिटिव हो जाएं। What should be your mode of action? आपको क्या मोड ऑफ एक्शन फॉलो करना है जिससे कि आपकी एनर्जीज और पॉजिटिव हो जाएं। तो पहला कार्ड है यहाँ पर हिलारियन का कार्ड है। The next card is soul flame का कार्ड है। The next card is divine alchemy का कार्ड है। The next card over here is cloak of wisdom का कार्ड है। The next card over here is ascension का कार्ड है। And bottom of the deck पर लाइफ फोर्स का कार्ड है। सो, यहाँ पर आपके मोड ऑफ एक्शन में एक चीज बहुत ओपनली निकल कर आई है, वो है आपका हार्ट चक्रा। अपने हार्ट चक्रा को ओपन रखना है आपको। ये चीज बहुत लाउड है मोड ऑफ एक्शन में। मतलब ओपन रखने का मतलब ये है कि जो कुछ भी आपकी लाइफ के अंदर अब घटित होगा उसको लेकर आपको डिवाइन से क्वेश्चंस नहीं पूछने हैं। यहाँ पर डिवाइन हीलिंग का कार्ड है। इस महीने में अपनी सेंसिटिविटी के ऊपर आपको ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है। मतलब ये है कि आप हर एक चीज़ को इतना ज़्यादा प्रैक्टिकल लेकर नहीं चल सकते हैं कि आप चीज़ों को सिर्फ प्रैक्टिकली एस्पेक्ट से ही देखना शुरू कर दें। अपनी सेंसिटिविटी को भी आपको प्राथमिकता देनी है। अपने आप को टाइम दीजिएगा जिससे आप खुद को रिचार्ज कर सकें, खुद को हील कर सकें। ठीक है, आपकी जो वाइब्रेशंस हैं उससे आप दूसरों को भी हील कर सकते हैं। इस मंथ में वेडनेसडे की जो मेरी एंजलिक गाइडेंस है उसमें जो भी उपाय मैं बताऊंगी वो आपको ज़रूर फॉलो करने हैं। एंजलिक गाइडेंस मेरे दूसरे channel soul divine journey tarot पर आती है। उस चैनल का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस चैनल पर मैं कुछ ऐसी वीडियोस पोस्ट करती हूँ जो आपको आपकी लाइफ को चैनलाइज करने में मदद करती हैं और मैं अपनी डेली एंजलिक गाइडेंस रोज रात आठ बजे उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। सो आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। यहाँ पर सोल फ्लेम का कार्ड है। देखिए, इस मंथ में आपको एक चीज़ महसूस होगी कि आपने अपने अंदर से कुछ खो दिया है, तो आपको आपकी सोल से एक बहुत ही गहरा कनेक्शन बनाना है। उस खोए हुए पार्ट को आपको रीडिस्कवर करना है। आपको अपनी सोल के साथ इस तरह का एक गहरा कनेक्शन बनाना है जिस तरह का गहरा कनेक्शन श्री राधा जी का श्री कृष्ण जी के साथ है। तभी आप अपनी लाइफ के अंदर वो हार्मनी एक्सपीरियंस कर पाएंगे जिसकी आपको अपनी लाइफ में कमी महसूस होती है। यहाँ पर डिवाइन एल्केमी का कार्ड है। अपने करंट चैलेंजेस से आपको आगे की ओर बढ़ना है। आपका फोकस क्लियर होना चाहिए कि आप अपनी लाइफ में क्या चाहते हैं। मेडिटेशन इस मंथ में आपको ज़रूर करनी है और अपर चक्रास पर ज़्यादा फोकस करना है। मतलब अगर मैं बात करूं, एक तो अपने हार्ट चक्रा पर फोकस कीजिए, एक आप अपने थर्ड आई चक्रा पर फोकस कीजिए, एक आप अपने क्राउन चक्रा पर फोकस कीजिए। ठीक है, यहाँ पर क्लोक ऑफ विजडम का कार्ड है।
जिन सवालों के जवाब आप ढूँढने की कोशिश करेंगे ना इस महीने में, उन सवालों के जवाब आपको खुद में ही पता है। तो जो आपको पता है उस चीज़ पर यकीन रखिए। यहाँ पर एक कालचक्र का परिवर्तन नजर आ रहा है, ठीक है। और थर्सडे की जो मेरी एंजलिक गाइडेंस में मैं जो भी उपाय बताऊंगी वो आपको जरूर फॉलो करने हैं। यहाँ पर असेंशन का कार्ड है, अपने ट्रू सेल्फ को पहचानने की जरूरत है आपको। ये जो अंधकार आपको अपनी लाइफ के अंदर महसूस होता है वो अंधकार बाहर है और आप बाहर ही लाइट ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं। लाइट आपके अंदर है, खुद को असेंशन के मोड पर लेकर जाइए। उसके लिए मेडिटेशन करना, डिवाइन से अपने कनेक्शन को बेहतर बनाना, ये चीज़ों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। यहाँ पर लाइफ फोर्स का कार्ड है। इस मंथ में आपको अपनी लाइफ को जिंदा दिली से जीना है, ठीक है। आपको अपनी पावर्स को एनहांस करना है, मतलब जिंदगी को जीने के लिए एक जज्बे की ज़रूरत होती है, उस जज्बे को एनहांस करना है आपको, ठीक है। सो आई होप आपको आपका मोड ऑफ एक्शन क्लियर हो गया होगा। और वेडनेसडे और थर्सडे की एंजलिक गाइडेंस में मैं जो भी उपाय बताऊंगी वो आपको ज़रूर फॉलो करने हैं। ओके, सो आइए अब हम जानते हैं कि इस मंथ में डिवाइन आपको क्या ब्लेसिंग्स देना चाहते हैं, क्या मैसेजेस हैं डिवाइन की तरफ से आपके लिए। सो, आइए जानते हैं कि इस मंथ में आपको डिवाइन क्या मैसेजेस देना चाहते हैं, क्या ब्लेसिंग्स हैं डिवाइन की तरफ से आपके लिए, आइए जानते हैं। तो पहला कार्ड है यहाँ पर आंसरिंग द कॉल का कार्ड है। The next card is uncovering treasure का कार्ड है। The next card over here is gates of triumph का कार्ड है। The next card is vast vistas का कार्ड है। The next card over here is breaking trial का कार्ड है। And bottom of the deck पर डिस्कवरिंग ट्रुथ का कार्ड है। इस मंथ में डिवाइन आपके सभी प्रार्थनाओं का जवाब आपको देने वाले हैं। आपकी जनरली डिवाइन से ये कंप्लेंट रहती है कि डिवाइन आपके किसी भी प्रेयर का आपको आंसर नहीं करते हैं। जो कुछ भी आपने ईश्वर से आज तक मांगा है वो इस महीने में आपको मिलता हुआ यहाँ पर नजर आ रहा है। ये डिवाइन की ब्लेसिंग है आपके लिए। आप जिस भी समस्या में अटके हैं उस पर आपको एक ब्रेक थ्रू मिलने वाला है। ये डिवाइन का मैसेज है आपके लिए कि आप घबराइए मत, आप एक लाइट के पाथ पर आगे बढ़ेंगे अब, और वो पाथ इतना आसान नहीं होगा। और अगर आपको ये महसूस हो कि सब लोग तो दूसरे रास्ते पर चल रहे हैं और आपको अपनी लाइफ में दूसरे रास्ते पर चलना पड़ रहा है, तो आपको दूसरों के बातों में या उनके इन्फ्लुएंस में नहीं आना है। आपको अपने रास्ते पर निरंतर आगे बढ़ते जाना है, क्योंकि बहुत जल्द आपके लिए किस्मत के दरवाजे खुलने वाले हैं। आपकी लाइफ के अंदर आपको अब सक्सेस ही सक्सेस मिलेगी। जो भी डार्कनेस है आपकी लाइफ की वो खत्म हो जाएगी। अब सक्सेस के दरवाजे आपके लिए खुलने वाले हैं। ये डिवाइन की ब्लेसिंग है आपके लिए। आज शायद आपको कुछ नजर नहीं आ रहा है, लेकिन अभी ईश्वर के मदर यूनिवर्स की कोख में बहुत कुछ है आपके लिए जो ईश्वर आपको देना चाहते हैं, ठीक है। तो इस मंथ में अभी स्टार्टिंग में ही आपको सब सक्सेस और ये सब कुछ नहीं मिलने वाला है, थोड़ा सा इंतजार आपको करना होगा। डिवाइन यहाँ पर आपको ये कहना चाहते हैं कि अपने हॉरिजन्स को एक्सपैंड कीजिए, अपने सोचने के दायरे को बढ़ाइए, ठीक है, दूर दूर तक अपनी नज़र को घुमाइए। आप जितना ज़्यादा अपने हॉरिजन्स को एक्सपैंड करेंगे, ईश्वर आपको उतने ही ज़्यादा ब्लेसिंग्स देंगे, ठीक है। So I hope Virgo people आज की रीडिंग आपको पसंद आई हो। नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा ये रीडिंग आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा, अपने नियर एंड डियर वंस के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। हो सकता है किसी को अपनी लाइफ को लेकर कुछ क्लैरिटी मिल सके, so do share my video also. अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मेरा एक और चैनल भी है soul divine journey tarot, link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस चैनल पर मैं कुछ ऐसी वीडियोस पोस्ट करती हूँ जो आपको आपकी लाइफ को चैनलाइज करने में मदद करती हैं और मैं अपनी डेली एंजलिक गाइडेंस रोज रात आठ बजे उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। सो आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। मेरा एक और चैनल भी है सोल मिस्टिक टैरो, उस चैनल पर मैं आपके पार्टनर की करंट फीलिंग्स, उनकी तरफ से आपके लिए उनके अनकहे जज्बात, येस और नो पेंडुलम रीडिंग्स, ऐसी सभी रीडिंग्स मैं अपने उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। उस चैनल का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So thanks for watching, see you soon.